अब सेल्स में जब आप जाते हैं तो यहां पर आपको कस्टुमर्स इन्वाइस रिसेप्ट क्रेडिट नोट्स कस्टुमर्स मतलब जितने भी आपके टोटल कस्टुमर्स है उन सब की डिटेल्स आ जाती है अब इसमें क्या है मिलेगा कि है कि अगर आपको उसक्रवर्स का इन्वाइस इस डिटेल बेंचियमस से फिल्स डिटेलीज लेजर दिटेल्स मतलब उनका जो लेजर से ठीक है और कमेंट एन हिस्टरी मतलब उस कस्टूमर से क्या बात है चल रही है अब इसमें एक और हेल्प मिलता है कि उन्होंने आपके जो मैसेज़ है वो ओपन करें वो भी आप चेक कर सकते हो ठीक है दूसरी चीज़ आपको यहां हेल्प मिलता है कि आप लेजर को या फिर पेमेंट रेसीवड को मैनुवली भी सेर कर सकते हो ठीक है या सेट और रेमाइंडर भी कर सकते हो यहीं से हर किसी कस्टूमर का किसी पे भी जाओगे आप टोटल उनके पेमेंट रेसीवड उनके इन्वाइसेज उनके laser और उनकी comment and history आप देख सकते हो कि सी भी customer का किसी पर भी click करोगे उस customer की details आपको देख जाएंगी ठीक है अगर आप invoices में जाओगे sales के option में तो invoices में भी आपको जितने भी invoices आप daily by daily बना रहे हो उन सबकी details आपको दिख जाएंगे कौन सा पेड है कौन सा नॉट पेड है वह आप देख सकते हो ठीक है कौन-कौन सा ओवडी होच कहा है अब इसमें आप फिल्टर लगा सकते हैं लोगों पर क्लिक करना है फिल्टर बाहर पे और आपको देखने है कि मिर को बस paid-paid वाले देखनें है आपने कर दिया आपको सारे पेड़िया देखने आपको देखने मिर आंपेड़ वाले देखने है अपने क्लिक कर दिया है यह सारे इनको आप सेंड भी कर सकते और यह मेलेग्ग करना है लोगसीeno आ नमबर हाता है किस कंपनी का कितना अमाउंट है किप डेट डिून हो जाएगा कि अ बैलेंस जो लिट मुचन होगा फिंप है अगर प्रची पेकर होगा तो यह कम अब है ठीक है अगर आपको लगता है कोई भी क्वाईरी है कोई भी डाउट है ठीक है आप डारेक्ट मिहूल जी से कनेक्ट करें हिदान से केटिमी से कनेक्ट करें